चक्रवाती तूफान निसर्ग महाराष्ट्र के तटीय इलाकों से टकरा गया है। निसर्ग तूफान मुंबई में अलीबाग के तट से टकराया है। मौसम विभाग के मुताबिक तूफान के टकराने से करीब 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। मुंबई के ज्यादातर इलाकों में तेज हवा के साथ बारिश भी हो रही है। महाराष्ट्र के रत्नागिरी इलाके में समुद्र में ऊंची-ऊंची लहरें उठ रही हैं। खतरे को देखते हुए लोगों को समुद्री इलाकों से दूर रहने की सलाह दी गई है। मुंबई के अलीबाग इलाके में काफी तेज बारिश हो रही है और लगातार हवाएं चल रही हैं। करीब तीन घंटे तक यहां पर चक्रवात तूफान का लैंडफॉल का असर दिखेगा। समुद्र में उठ रही लहरें इतनी ऊंची हैं कि वहां तैनात जहाज भी हिलने लगे हैं। मुंबई में तूफान की वजह से बांद्रा वर्ली सी लिंक को बंद कर दिया गया है। समुद्र के ऊपर बने इस बड़े पुल पर काफी अधिक ट्रैफिक रहता है, इसलिए अब सुरक्षा की दृष्टि से इसे बंद कर दिया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक दमन दीव और दादरा नगर हवेली में तूफान का असर सबसे ज्यादा रहेगा। मुंबई समेत उत्तरी महाराष्ट्र के कई इलाकों और कोंकण में भी भारी बारिश का अलर्ट है। इसके अलावा तूफान का कहर गुजरात तक हो सकता है। इसका ट्रेलर अभी से दिखना शुरू हो गया है। अहमदाबाद में जमकर बारिश हो रही है। गुजरात के नवसारी के आसपास के समंदर में ऊंची-ऊंची लहरें भी उठना शुरू हो गई है। इस चक्रवाती तूफान निसर्ग का असर मध्य प्रदेश के भी कई जिलों में देखा जा सकता है और तूफान आने की संभावना जताई जा रही है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.